असलामीकुम क्या हाल जालें सब ठीक हैं अब सब ठीक होंगे खरियास से होंगे आज काश्वीफ असलम का जो यह मेकब अनों ने लॉंच किया है उसका रिव्यू देऊंगे मैं आपके साथ शेयर करूंगे उसका रिव्यू इसमें जो मेरे यूज में चीजें हैं उसमें है भूली डिटर आइच व्यूर्व और बहुत यह उसम इसकी की पिग्मेंट यह देखें बहुत ंजी अख्यार पिक्मेंट हैं और आइस पे शेड्स अच्छी नहीं अप्लाए होंगी तो मज़ा नहीं आएगा उसके लिए शेड्स हैं मतलब आप इसको और कर सकते हैं और इसके साथ यह देखें यह वाला यह वाला ठीक है यह आप हाइलाइटर की जगा पर यूज कर सकते हैं मतलब के एक पैलेट अगर आप उसमें आपको सारे शेड्स हर तरह मिल जाते हाइलाइटर आइस पर हाइलाइटर हो सकता हाइलाइट भी हो सकती है और सौ्छा था ह्यूंकन आप इसमें part रिख гр आप नहीं सकते हैं यह देखें यह seems कि और रिख एप सारे हैं और यह देखिए कंटोर शेड है यह बहुत ही प्यारा कंटोर इसे आप कर सकते हैं यह देखें यह बिल्कुल ही फील नहीं होता कि आपने यह देखें डार्क कंटोर लाइट कंटोर यह देखें यह सारे शेड्स हैं यह वेलबिट शेड्स हैं जैसे यह इसमें पिक और ये देखें, ये वाला जो है, ये इनका, मुझे तो दूसरा इनका पसंद था पैलेट ना, बहुत पसंद था वबाला मुझे नहीं मिला था, मैंने ओर्डर किया था, िर्डर मुझे नहीं मिला था, वो मेरे खाल निका फ़तम हो चुका था, आउट ओ स्टॉक है, यह दिखें यह इनकी पैकिंग इतनी जबदस तेना को रिच किसम की पैकिंग बहुत अच्छी है अच्छा यह है इनकी पहले मैंने यूज पैले मैंने यूज की थी इनकी एक काशिव असलम की आई लेशेज ग्लू ठीक है उसे पहले राइशिज ग्लू जो आजकल हमारी चल रहीं है 4D 3D 60 उसके लिए लेश लेश बहुत हुझा है और उसके बाद मैंने यह इनकी यह वाली जो है यह मैंने की यूज कर रही हूं मैं अब यह इनकी चेक कर रही हूं कि यह किस तरह की है लेकि इने के उसकारा है इसे आपकी जू लिशी जाए बहुत ही थिक और लॉंग लगती हैं बहुत उपसुद कलर आता है उसके पर ब्लैक जट ब्लैक कलर आता है और मुझे तो यह बहुत पसंद आई हैं और उसके एलावा जो है इनका यह ब्रो जो होती है उनको यह देखिए जैल है उसका सेटिंग के लिए और बहुत ही प्यारा शेड है शेड जिनके अपने हैं जो आपको 24 आपको पसंद हो आप ले सकते हैं मुझे तो यह मेकब बहुत संद आया मैंने का आपके साथ रिव्यू शेयर करना चाहिए क्यूंकि आप तो मेरी पैमिली है और आपको पता होना चाहिए यह देखिए कि इतना अच्छा इसका वह है कि आप बहुत ही आराम से इतना अच्छा यह देखिए जो इनका यह है आई ब्रोस बनाना मुझे बहुत मश्किल लगता था लेकिन यह इसका आपको मैं बताती हूं ब्रश से आपको मैं तो यह कहूंगी कि काश्रीफ का जो मेकप है ना उसे मेकप करना बहुत आसान हो जाता हमारे लिए लड़कियों के लिए देखें जी यह इतना नेच्रल कलर है बहुत ही खुबसूरत और नेच्रल कलर है इससे बहुत ही इजी अब मेकप का सामान अच्छा हो आपके पास आप पॉड़क्स अच्छी हो ब्रेंडिड ओं असाम एकूम क्याल चालें सब ठीक है उम्मीद करते होंगे आप सब की कहोंगे फर्यस देंगे आज काश्रीफ असलम का जो यह मेकप अनों लांच किया है उसका रिव्यू देऊंगे आपके साथ शेयर करूंगे अच्छी तो आइज का रिव्यू इसमें जू मेरे यूज में चीज़ें उसमें है यह डूबी प्लेटर ऐब आई-शेडव प्लेटर ठीक है और बहुत ऑश्मीज की पिगमेंट यह देखें बहुत ही पिजमेंट और बहुत ही चुपसूरत पैलिट है यह यह बहुत ही प प्लाइए होंगी तो मज़ा नहीं आएगा उसके लिए शेड्स हैं का मतलब आप इसको और कर सकते हैं और इसके साथ यह देखें यह वाला ठीक है यह आप हाइलाइटर की जगह पर भी यूज कर सकते हैं मतलब के एक पैलेट अगर आप ले ले लेते हैं तो उसमें आपको सा था यह से खर्क्र साथ यह बढ़े वाडार कंटोरि से आप कर सकतेे यह देखें यह इसमें होता कि आप ने यह दे दार्क कंटोर लाइट कंटोरि पिग्मेंट चैक करें कितनी कोई उसम की मज़ए पिग्मेंट हैं यह दखें इसbooks याईंजू यह वैल मेड़ीइए सब इसमें All In One है जिसे आप अच्छे तरीके से मेकप इसका यूज कर सकते हैं इसमें आपको और जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन जैसे के मैं मेकप आटिस्ट हूँ हमें तो जरूरत पड़ती है और ये देखें ये वाला जो है ये इनका मुझे तो दूसरा इनका पसंद थ है ये दिखें ये इनका हाइलाइटर यह हाइलाइटर विद ब्लाश है इसमें आता है जासे कि मेरे पास दूसरा भी था स्कीन बैड लग मेरा टूट गया और उसके बाद मैंने वह और नहीं किया क्योंकि वह मेरे पास टूट गया था लेकिन मैंने सुझ सेव कर लिया था वह भी बहुत अच्छा है यह तो वाइल जैल लेना आपको पता है कि इसमें कोई नंबर की ज़रुद्ध नहीं होगी आपको सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा अलाफीज